हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल अकाउंट Sure Solution में। आज मैं आपके लिए बताऊंगा, आप अपनी कंपनी को ट्रांसफ़र करने के बाद जैसे नए साल में ट्रांसफ़र कर लेते हो, उसके बाद आपके सामने एक प्रॉब्लम आती है। वो प्रॉब्लम मैं आपके लिए बता देता हूँ। ये प्रॉब्लम सभी लोगों के साथ आती है। इसका जो सॉल्यूशन है मैं आपके लिए बता देता हूँ कि इसका सॉल्यूशन क्या है। जैसे मैंने ट्रांसफ़र करने के बाद मेरी एक पार्टी है ए के इंडस्ट्रीज, इसका अगर मैं लेजर चेक करता हूं तो इसमें चौदह हज़ार एक सौ साठ रुपये का बैलेंस आ रहा है, यानी चौदह हज़ार एक सौ साठ रुपये इस पार्टी को मुझे पे करना है। लेकिन जैसे मैंने मेरा स्टेटमेंट मिलाया, स्टेटमेंट मिलाने के बाद जब स्टेटमेंट मिलाया उसके बाद पता चला कि इसमें पाँच हज़ार रुपये की एंट्री पिछले साल में मुझे और भी करनी है। जैसे ही मैं अपने पिछले साल की जैसे ही कंपनी ओपन करता हूँ, पिछला ईयर मैंने ओपन कर लिया है। इसके बाद मैं चेक करके बता देता हूँ कि ए के इंडस्ट्रीज, जैसे मैंने इसका लेजर खोला, इसमें एक चौदह हज़ार एक सौ साठ रुपये का बिल बना हुआ था। इसमें मुझे पाँच हज़ार रुपये जमा करना है इकतीस तारीख को। जैसे मैंने जो ए के इंडस्ट्रीज कंपनी है पाँच हज़ार रुपये मैंने इसको पाँच हज़ार रुपये की एंट्री में इसमें इसके खाते में जमा कर देता हूँ। कैश मैंने दिया है। इसके बाद मैंने कर दिए एंट्री पोस्ट। अब आप देख पा रहे हो कि इसका जो लेजर बैलेंस है नौ हज़ार एक सौ साठ रुपये। नया ईयर जैसे आप ओपन करोगे, एफ इलेवन जैसे आप प्रेस करोगे तो इक्कीस बाईस की कंपनी ओपन हो जाएगी। ओपन हो चुकी है। लेकिन जैसे ही मैं इसका बैलेंस जब चेक करूँगा तो इसका बैलेंस चौदह हज़ार एक सौ साठ यानी चौदह हज़ार एक सौ साठ ही इसका बैलेंस है। इसके बैलेंस में कोई बदलाव नहीं आया है। लेकिन जैसे मैंने इसको चेंज कर दिया है, ऐसी प्रॉब्लम आपके साथ भी हो रही होगी। तो इसका जो सॉल्यूशन है मैं आपके लिए बता देता हूँ कि इसका क्या सॉल्यूशन है। आपने अपनी कंपनी ट्रांसफ़र करने के बाद जैसे फाइनेंशियल ईयर में आप ट्रांसफ़र करते हो, पिछले ईयर में जैसे आप कुछ ट्रांजैक्शन करते हो या फिर आप बिल का कोई अमाउंट किसी को एडिट कर देते हो या कोई आपको पेमेंट जमा करना है या कोई रिसिप्ट जमा करनी है, रिसिप्ट जमा करने के बाद आप एफ इलेवन से जैसे प्रेस करते हो तो आपका नेक्स्ट ईयर जो भी इक्कीस बाईस का है वो स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद उसमें बैलेंस चेक करते हो तो उसमें कोई बदलाव नहीं आता है। क्यों नहीं आता है इसका मैं आपके लिए बता देता हूँ कि क्यों नहीं आता है। आपको बैक ईयर में आपको जाना है। जैसे आप एफ इलेवन प्रेस करोगे तो आप बीस इक्कीस में एंटर हो जाओगे। अब इसके बाद जैसे ही आप कुछ भी चेंज कर देते हो, आप देख पा रहे हो कि मेरा जो बैंक का बैलेंस है इक्कीस हज़ार आठ सौ बीस रुपये, लेकिन इसमें से मैंने पाँच हज़ार रुपये इकतीस तारीख को पैसे निकलवा लिए थे, यानी सेल्फ निकाल लिए थे। तो इस एक एंट्री जो मैं पोस्ट कर रहा हूँ कि पाँच हज़ार रुपये मैंने मेरे बैंक से निकाले थे सेल्फ, उसकी एंट्री मैं पोस्ट कर देता हूँ पाँच हज़ार रुपये, और यहाँ पे मैंने लिख दिया नरेशन में सेल्फ। कौन से बैंक से? एसबीआई बैंक से। अब आप देख पा रहे हो कि सोलह हज़ार दो सौ अस्सी रुपये मेरा बैंक का बैलेंस है, लेकिन जैसे ही मैं नेक्स्ट ईयर में एंटर करूँगा तो आप देख पा रहे हो कि इसमें जो बैलेंस है, बैलेंस में कोई बदलाव नहीं आया है। एसबीआई बैंक सेलेक्ट किया, इसके बाद जैसे मैं चेक करूँगा तो इक्कीस हज़ार दो सौ अस्सी रुपये मेरा बैंक का बैलेंस है। तो इसको चेंज कैसे करना है, जैसे आपने पिछले ईयर में जो भी चेंज किया है वो नेक्स्ट ईयर में आपको फॉरवर्ड करने हैं, तो किस तरीके से आपको करने हैं इसके बारे में मैं आपके लिए बता देता हूँ। दो एंट्री में मैंने चेंज किया था और दो में किया है। अगर आप किसी का बिल बनाते हो या फिर उसको कैंसिल कर देते हो या किसी की एंट्री आप पोस्ट करते हो, इन एंट्रियों को आपने चेंज किया है या डिलीट किया है या नई एंट्री करी है, तो उसका जो बैलेंस है अगले ईयर आपको कैसे फॉरवर्ड करना है इसके बारे में मैं बता देता हूँ। आपको बैक ईयर में जाना है, इसके बाद आपको एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है और चेंज फाइनेंशियल ईयर पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे एक चार दो हज़ार इक्कीस का जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको एंटर करना है। और इसके बाद इस पे लिखा हुआ है you are going to change financial year starting from एक चार दो हज़ार इक्कीस, do you want carry forward the balance, यानी आप आपका बैलेंस केरी फॉरवर्ड करना चाहते हो। यहाँ पे आपको यस करना है। यस करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है बैलेंस टू कैरीड फोर, यानी अगर आप चाहते हो कि आप ऑल Master ट्रांसफ़र करना चाहते हो जिसमें आपके जितने भी अकाउंट है वापस से जैसे आपने फर्स्ट टाइम जो ट्रांसफ़र किए थे इसी तरीके से ट्रांसफ़र हो जाएंगे। अगर आप चाहते हो न्यू एंड चेंज मास्टर, यानी जिस जिसमें आपने बदलाव किया है, किसी को मॉडिफाई किया है या कोई नई एंट्री आपने पोस्ट करी है तो उसी को ही आप आगे फॉरवर्ड करना चाहते हो तो आपको न्यू एंड चेंज मास्टर पे आपको क्लिक करना है। अगर आप चाहते हो कि आपके जो भी मास्टर्स है, यानी आपके डेटर्स, क्रेडिटर्स, यानी जो भी आपके जितने भी अकाउंट है जो ट्रायल बैलेंस में जो आपका बच रहा है वो पूरा का पूरा आगे ट्रांसफ़र हो जाएगा। आपके सुविधा के हिसाब से आप अगर ऑल मास्टर ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो ऑल मास्टर ट्रांसफ़र कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि मैंने जो भी चेंज किया है, जिस अकाउंट में मैंने चेंज किया है वही आगे ट्रांसफ़र हो, तो आप न्यू एंड चेंज मास्टर पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है। स्टार्ट पे आप जैसे क्लिक करोगे तो आपने जो भी अकाउंट को चेंज किया है या किसी को मॉडिफाई किया है तो वो अकाउंट आपके आगे ट्रांसफ़र हो जाएंगे। फाइनेंशियल ईयर चेंज सक्सेसफुली, यहाँ पे आपको ओके करना है। ओके करने के बाद जैसे मैंने ए के इंडस्ट्रीज का जो बैलेंस चेंज किया था, अब मैं आपके लिए बता देता हूँ कि इसमें क्या बैलेंस आ रहा है। अब इसमें मैंने चेंज करने के बाद नौ हज़ार एक सौ साठ रुपये इसका बैलेंस आ रहा है, यानी आगे इसका बैलेंस फॉरवर्ड हो चुका है। इसके बाद मैं एस बी आई बैंक का बता देता हूँ आपके लिए। एस बी आई बैंक का जैसे मैं लेजर ओपन करता हूँ तो इसमें सोलह हज़ार दो सौ अस्सी रुपये, यानी इसका भी बैंक का जो बैलेंस मैंने चेंज किया था, एक सेल्फ की एंट्री करी थी इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस को, तो वो जैसे एंट्री पोस्ट करने के बाद मुझे कैरी फॉरवर्ड जो बैलेंस करना है वो वहाँ से आप कर सकते हो। इस तरीके से आपका जो भी डिफरेंस आ रहा है, आप लोगों के साथ इस तरह की समस्या आ रही होगी। अगर आप अपने बैक ईयर में आपने कुछ चेंज करने के बाद वो डेटा अगर आगे ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो आप इस ऑप्शन का यूज करके आप बैलेंस आगे ट्रांसफ़र कर सकते हो और आपके अकाउंट्स अच्छे से मैच करा सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thank you.